इंडियन मसालों का बहुत बड़ा हाथ है पांच मसाला रेस्पी आपके साथ इस वीडियो में शेयर कर रही हूँ इनका यूज आपके खाने के स्वात को कई गुना बढ़ा देगा चलिए स्टार्ट करते हैं मेन मसाला यानि की गरम मसाला रेस्पी से सारे मसालों को रोस्ट करते हुए फ्लेम हमेशा हमने लो ही रखना है हाई फलेम पे रोस्ट नहीं करना है बहुत जाद एर तक रोस्ट नहीं करना है नहीं तो मसाले जल जाएंगे और उनका टेस्ट भी खराब हो जाएगा रोस्ट हम इसी लिए करते हैं ताकि मसाला ग्राइंड करने में प्रॉब्लम ना आए आप चाहें तो इन्हें धूप में भी सुखा सकते हैं एक पूरा दिनिंग को धूप लगवाने के बाद इसको ग्राइंड करें तो मसाला प्रॉपर ग्राइंड हो जाता है तो अब एक बॉल में मैंने इन तीनों चीजों को निकाल लिया है जो की रोस्ट हो चुकी है उसके बाद पैन में मैंने 10-12 बड़ी इलाइची 10-12 छोटी इलाइची साथी लॉंग लिये हैं 10-12 जावित्री लिये हैं 2 पीसिस और साथी 5-6 टुकड़े लिये हैं दाल चीनी के एक जैफल काली मिर्चली है एक चमच और साथी डाला है तेज पत्ता इन सब चीजों को भी हम 1-5 मिनट तक ही रोस्ट करेंगे कोई भी मसाला बनाने के लिए उसकी कॉंटिटी आप कम या जादा कर सकते हैं अपनी र्क्वाइर्मेंट के हिसाब से लेकिन मैं आपको यही ड्वाइस करूँगी कि मसाला जब भी बनाए थोड़ी कॉंटिटी में बनाए ताकि आपका एक मन्त के अंदर-अंदर खतम हो जाए कि बार-बार खोलने और यूज़ करने से इनका अरोमा धीरे-धीरे खतम होने लगता है आप चाहें तो इन सभी चीज़ों को एक साथ भी रोस्ट कर सकते हैं लेकिन अलग-अलग रोस्ट करने से यह अच्छे से रोस्ट हो जाती है क्योंकि कोई मसाला ज़ादा टाइम लगता है रोस्ट होने में तो कोई कम तो बस इन सब को मैंने अब grinder jar में निकाल दिया है और उसके बाद इसमें डाला है थोड़ा सा अद्रक का powder जिसे कि हम salt powder भी कहते हैं powder बनाते वक्त grinder को थोड़ा रोक रोक कर चलाएं ताकि मसाले अच्छे से पिस जाएं और मसालों के गरम होने की वज़ा से grinder को भी कोई हाम ना हो लीजिए हमारा गरम मसाला तो तयार हो गया है अब इसे किसी dry container में निकालेंगे लेकिन ध्यान रहे ये container आपका airtight container होना चाहिए नहीं तो moisture की वज़ा से आपका मसाला खराब भी हो सकता है और इसे use करने के लिए हमेशा dry spoon का ही इस्तिमाल करें मैं मसाला हमेशा थोड़ी quantity में बनाती हूँ और इने store करने के लिए इसी तरह के छोटे containers का इस्तिमाल करती हूँ कौन से container में कौन सा मसाला है ये जानने के लिए हर container पे एक slip का होना बहुत जरूरी है पेपर पे उसका नाम लिखके tape के साथ उसको stick कर सकते हैं दाकि आप जान सकें कि कौन सी डिबी में कौन सा मसाला है ऐसा करने से kitchen में काम करना ना सिर्फ आपे के लिए असान होता है बलकि कोई भी अंजाना आदमी भी आपकी kitchen में easily काम कर सकता है लेकिन मसाला रेस्पी है जिसके बारे में बहुत बार पूचा गया चाई मसाला इसे बनाने के लिए 7-8 sticks लिए है मैंने दाल चीनी की और साथी 30-40 लिए है मैंने छोटी इलाइची इन दोनों चीज़ों को मैं roast करूँगी वो भी 1-5 मिनट लो फ्लेम पे इन दोनों चीज़ों को roast करने के बाद मैंने ग्राइंडर जार में डारेक्ट ही निकाल दिया है अब उसी पैन में एक टेबल स्पून के राउंड मैंने सौंफ डाल ली है अब इसे भी 1-5 मिनट तक मैं roast करूँगी कुछ लोग ब्लैक पेपर यानि की काली मिर्च के दानों का भी इस्तेमाल करते हैं चाय में लेकिन हम लोग नहीं लेते हैं तो इसलिए मैं नहीं डाला है अगर आप डालना चाहें तो इसी टाइम पे आप सौंफ के साथ उसे भी roast कर सकते हैं और अब इसे भी मैं ग्रीन अलाइची और दाल चीनी के साथ ग्राइंडर जार में ही डाल दूँगी और उसके बाद मैं डालती हूँ चाय में roast पेटल्स आप चाहे तो ऐसे भी डाल सकते हैं अगर आप मसाला बना रहे हैं तो बेटर है कि आप इसको roast करके इसी के साथ ग् इसी तरह से अगर आपके घर में तुलसी का पौदा है तो दो-चार पत्ते तुलसी के तोड के लाएं और वो भी चाय में डाल दें आप चाहे तो उनको सुखा कर इसका पाउडर बना के इस मसाला में भी एड़ कर सकते हैं कोई जानता है कि तुलसी भी एक मैडिसन की तरह ही काम करती है वाइरल फीवर हो या फिर आपको खांसी हो जुकाम हो तो इस बैस्ट होता है कि जब आप चाय पीते हैं तो तुलसी के दो-चार पत्ते उसमें आड़ कर ले और एक छोटा चमच डाल रही हूँ मैं अदरक का पाउडर यानि की सौंट का पाउडर आप चाहे की वही रेस्पी शेयर की है जो हम लोग यूज़ करते हैं कुछ लोग इसमें क्लोव यानि की लॉंग भी डालते हैं ब्लाक पपर डालते हैं आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं और बस अब लगा देंगे इस पे चाय मसाला की स्लिप एक बार यह मसाला ट्राय जरूर अब इन सब चीज़ों को वही हम एक से डेड़ मिनट तक लोग फ्लेम पे रोस्ट करेंगे इंग्रिडियंट्स वही होते हैं लेकिन हर मसाले में थोड़ा बहुत फेर बदल होता है धनिया और जीरा हर मसाले की शान है आगे की चीज़ों को रोस्ट करने से पहले इन सभी क को हम पहले एक बॉल में निकाल देंगे अब उसी पैन में कुछ तेज पता लिए हैं और साथ ही लिए सूखी साबुत लाल मिर्च को भी हम एक मिनिट के लिए रोस्ट करेंगे चैना मसाला पाउडर की जो मैं रेस्पी आपके साथ अभी शेयर कर रहे हूं वह बहुत ही बेस रेसिपी है आप इसे स्पाइसी पनाना चाहें तो आप इसमें सूखी हुई लाल मिर्च और एड़ कर सकते हैं इस मसाला को बना के एक बार यूज करने के बाद आप मार्केट से चाना मसाला कभी बाई नहीं करेंगे उसके बाद 1 फोर्थ कप के करीब मैंने लिए है कसूरी मेथी इसे भी हम थोड़ा सा रोस्ट करेंगे और उनी सब चीजों के साथ हम मिक्स कर देंगे उसी पैन में फिर मैंने लिए हैं दो चम्मच के अराउंड सफेद तिल बहुत सदा ब्राउन नहीं करना है इनको जैसे ही वो हलके से क्रेकर होने लगे तो आप इनको निकाल लें उसके बाद हम इनमें कुछ ड्राई इंग्रिनेट्स डालेंगे सबसे पहले दो चम्मच के अराउंड में लिया है आमला पौडर उसके बाद डाला है इसमें जिंजर यानिकी सोंट का पाउडर आमचुर पौडर डाला है एक चोटा चम्मच डाला है मैंने हींका और साथ ह डाला है इसमें ब्लाक सॉल्ट अब इन सब चीजों को एक साथ हम डालेंगे ग्राइंडर जार में और ग्राइंड करके इसका पाउडर बना लेंगे नेक्स्ट रेसिपी है चिकन मसाला इसके लिए पैन में सबसे पहले लिया है वान थर्ड कप के अराउंड खस-खस खस-खस को हम बिल्कुल लाइट ब्राउन हुने तक रोस्ट करेंगे और इसी एक बोल में निकाल के साइट कर देंगे और एक पैन में डालेंगे वान फोर्ट कप के अराउंड साबुद धनिया साबुद जीरा थोड़े से लॉंग डाले है थोड़ी सी काली मिर्च के दाने बड़ी इलाइची ली है कुछ दालचीनी के पीसिस कुछ चोटी इलाइची ली है साथी ली है दो पीसिस जावित्री के वही एक से तेड़ मिनट तक हम लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको रोस्ट करेंगे और खस-खस के साथ उसी बॉल में इन सब चीज़ों को भी डाल द और इसके बाद बारी आती है इसे गाइन करके पाउडर बनाने की क्योंकि मुझे वीडियू बनानी थी तो सारे मसाले मैंने आज एक साथ बनाए है तो मेरा किचन तो किया आज मेरा पूरा घर खुश्बु के साथ महक रहा है तक्रीबन तक्रीबन हर तरह के मसाले की खुश्व मेरे पूरे घर में इस वक्त फैल चुकी है और यही रीजन है कि खाने में इंका इस्तेमाल हमारी भूक और बढ़ा देता है फिफ्ट एंड लास्ट रेसिपी है सांबर मसाला इसके लिए पैन में डाले हैं दो टेबल स्पून चना दाल, दो टेबल स्पून उड़त की दाल और दो ही टेबल स्पून तूर यानि की अरहर की दाल तीनों दालों को लो से मीडियम फ्लेम तक हम दो मिनट के लिए रोस्ट करेंगे दालें रोस्ट हो जाएं तो उसके बाद इन्हें निकाल देंगे एक बोल में इसके बाद उसी पैन में वन टेबल स्पून मेथि सीड्स लेंगे उसे भी एक से डेड मिनट तक रोस्ट करेंगे और उसी बोल में डाल देंगे फिर से उसी पैन में हम डालेंगे 1 फोर्थ कप साबुत धन्या और 1 फोर्थ कप जीरा दोनों चीजों को अच्छे से रोस्ट करेंगे हर मसाले को हमने बहुत ही कम टाइम के लिए और low to medium flame ही रोस्ट करना है ध्यान रहे कि high flame पे रोस्ट ना करें कोई मसाला जल ना जाए इसके बाद पैन में लिया है एक चमच mustard seed यानी की सरसों के दाने और दो चमच लिए हैं black pepper यानी काली मिर्च के दाने और साथ ही डाली है कुछ सूखी लाल मिर्च रोस्ट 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 और डाल दें उसी bowl में और उसके बाद उसी pan में डालेंगे कुछ कड़ी पत्ता आपके पास fresh पड़े हैं तो वो भी चलेंगे उनको भी roast कर सकते हैं या फिर आपके पास dry की होए कड़ी पत् तिल देन बाई टेक केर और स्टेहल्दी